आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies a nature's treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज एक ऑर्नामेंटल प्लांट की बात करेंगे। न केवल ये ऑर्नामेंटल है बल्कि ये है medicinal प्लांट भी है। आप ही के गमलों में पाए जाने वाला एक प्लांट ऐरोकेरिया heterophylla के नाम से आप लोग हम इसको साइंटिफिकली रिकॉग्नाइज़ करते हैं और यह औरोकेरियसी फैमिली का प्लांट है। डाइमॉर्फिक leaves आप इसके देख रहे होंगे। डाइमॉर्फिक leaves क्या होते हैं कि इनके जो कलर्स हैं ये मार्जिन में आप देखेंगे तो लाइट कलर के और सेंटर की तरफ डार्क कलर के इसके leaves होते हैं। इस तरह के leaves डाइमॉर्फिक leaves कहे जाते हैं। इस प्लांट का propagation कटिंग के माध्यम से किया जाता है और अगर कटिंग को हम सिक्स बेंजाइल अमीनोप्यूरिन के सॉल्यूशन में डालते हैं तो सहजता से कटिंग को सक्सेसफुली किया जा सकता है। गुणकारी ये प्लांट है। इस प्लांट का जो stem आप देख रहे हैं, इस stem के अंदर एक रेजिनस मैटर एक्सट्रैक्ट आउट होता है। जब हम यहाँ पे कट लगा देते हैं तो रेजिनस मैटर निकलता है। उस रेजिनस मैटर के अंदर मोनो सेस्क्यू डाइटरपीन्स, फ्लेवोनाइड्स, लेबडेन, डाइटरपिन और लेसिथिन पाया जाता है। इसके अलावा विभिन्न प्रकार के antioxidants, phenolic compounds, flavonoids, isoflavonoids भी पाए जाते हैं। मित्रों, इस प्लांट की जो बार्क या छाल आप देख रहे हैं यह विशेष गुणकारी है। किस प्रकार से आप ले सकते हैं, इसको हम डिकॉक्शन बनाकर ले सकते हैं और डिकॉक्शन में आप शहद मिला लें, आसानी से आप इसका सेवन कर सकते हैं। कई बार वेंस की समस्या होती है, न्यूरो प्रोटेक्टिव का भी ये कार्य करता है। लेसिथिन एक अच्छा न्यूरो प्रोटेक्टिव भी होता है। आर्थराइटिस की समस्या हो तो पेन होता है, तो उस पेन के निराकरण के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप डिकॉक्शन का सेवन कर सकते हैं, बार्क का डिकॉक्शन। और साथ ही साथ ये जो कोमल पत्र आपको दिख रहे हैं, इसको आप पेस्ट बनाकर लगा दीजिए। आर्थराइटिस की समस्या हो, Inflammation की समस्या हो, या फिर स्किन रैशेज हो गए हों, फंगल कोई इन्फेक्शन हो, वहाँ भी आप इसको लगा सकते हैं। रेजिनस मैटर का उपयोग वुंड healing के लिए किया जाता है। दूषित व्रण को भरने के लिए आप उसको रेजिनस मैटर को लगा दीजिए।
सहजता से वाउंड हीलर का ये कार्य करता है। मित्रों, कई बार किडनी डिसऑर्डर्स भी होते हैं तो इसके पत्र का डिकोक्शन अगर आप बना के पिएंगे तो मूत्रल का कार्य करता है। किडनी स्टोन में भी विशेष लाभकारी होता है। homoeopathy में तो इस प्लांट का मदर टिंचर भी बनाया जाता है, जो कि विशेष गुणकारी है। यह न्यूरोमस्कुलर प्रॉब्लम्स में विशेष लाभ करता है। इस प्लांट का उपयोग अगर दांतों में दर्द है तो उसको सही करने के लिए भी किया जाता है। आप इसको थोड़ा सा काट के और अपने दांतों को नीचे इसको दबा लीजिए तो दांतों के दर्द में भी विशेष लाभ करता है। कई बार एमिनोरिया की समस्या हो जाती है तो ये मेंस्ट्रुअल हार्मोन को भी रेगुलेट करने का कार्य करता है और एमिनोरिया की समस्या को दूर करता है। एमिनोरिया की समस्या में पीरियड्स के ना आने की समस्या होती है और इससे फर्टिलिटी का सीधा संबंध होता है। तो मैं कहूँ तो फर्टिलिटी को बढ़ाने के लिए, फीमेल हार्मोन को रेगुलेट करने के लिए गुणकारी प्लांट है। न केवल ऑर्नामेंटल है बल्कि ये हाईली medicinal इमिनागोग है। इसको आप गमलों में लगा के अच्छे बेनिफिट्स के लिए, health benefits के लिए इसको कंजर्व कर सकते हैं और सिक्स बेंजाइल अमीनोप्यूरिन से आप इसका propagation भी कर सकते हैं। सूचना आपको पसंद आए, जानकारी आपको पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करें। आप सभी का धन्यवाद। प्रणाम, नमस्कार।